Good morning students, आज हम हिंदी व्याकरन का पाठ साथ पढ़ेंगे सर्वनाम सर्वनाम शब्द किसे कहते हैं? नाम की जगह जो शब्द आये नाम की जगह का अर्थ क्या है? नाम की जगह का अर्थ है नाम वाले शब्द अर्था संग्या शब्द वो नाम किसी व्यक्ति का हो सकता है, किसी वस्तू का हो सकता है या फिर स्थान का नाम हो सकता है तो उन शब्दों के जगह जो शब्द आये उसे सर्वनाम कहा जाता है वे कौन-कौन से शब्द है? आये रेखते हैं मैं, मेरा, मुझे, व, तुम, तुम्हारा, तुम्हे, तुम्से, हम, हमारा, हमे, आप, आपका, आपके, आपसे, उससे, उनका, उनहे, वे आदी ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जिनको हम नाम के अस्थान पर प्रयोग करते हैं जैसे ये कलम है ठीक है ये कलम किसका है मेरा है तो मेरा मेरा किस शब्द के लिए यूज हो रहा है मेरा नाम क्या है विजया तो ये कलम विजया का है ना करकर हम क्या कहेंगे ये कलम मेरा है ठीक है, तो विजया के जगा कौन सा शब्द आया, मेरा, मैं पढ़ा रही हूँ, कौन पढ़ा रहा है, मैं, मैं कौन है, विजया, तो विजया जो है, एक शब्द है, एक नाम वाला शब्द है, तो उस शब्द के जगा हम किसका प्रयोग किये, मैं, मैं पढ़ा रही हूँ, म अब इस चार्ट के माधियम से हम जानेंगे सर्वनाम शब्दों को कब और कैसे प्रयोग किया जाता है जब कभी भी हम अपने बारे में कुछ लिखते हैं या अपने बारे में किसी को बताते हैं तो अपने नाम की जगा मैं मेरा मुझे हम हमारा हमें इन शब्दों का प्रयोग करते हैं जैसे मैं एक अध्यापिका हूँ मैंने अपने नाम की जगा क्या प्रयोग किया मैं मेरा विद्याले बहुत बड़ा है किसका विद्याल है मेरा विद्याल है ठीक है मुझे पढ़ाना पसंद है तो यहां भी आप देख रहे हैं कि मैं अपने नाम के जगा मैं मेरा मुझे इन शब्दों का प्रयोग कर रहे हूं और ये शब्द क्या है सर्वनाम ठीक उसी तरह जब हम किसी से बात करते हैं तो वो दूसरा हद में क्या करता है बात को सुनता है तो वो क्या हो क्या सुनने वाला तो सुनने वाले के नाम की जगा हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं तुम, तुम्हारा, तुम्हें, तुमसे, आप, आपका, आपसे जैसे हम पहले पुछेंगी, तुम्हारा नाम क्या है? ठीक है? तुम्हारा, तुम अच्छे लड़के हो, मतलब हम किसी को बता रहे हैं, किसको जो मेरी बात सुन रहा है, तो उसके नाम की जगा, हम कौन-कौन से शब्दों को यूज़ कर रहे हैं? तुम, तुम्हारा, तुम से और जब हम अपने से बड़े लोगों से बात करते हैं, तुम के जगा आपका प्रयोग करते हैं हम, ठीक है? अब किसी तीसरे के नाम की जगा, किसी तीसरे के नाम की जगा मतलब, जब कभी भी हम किसी और के बारे में बात करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? तीसरा, ठीक है तो क्या शब्द यूज करते हैं उसके नाम की जगा नाम ने लगा के नाम ना बूलके या नाम ना लिखके व उसका उसे उससे वे उनका उन्हे उनसे इन शब्दों का प्रयोग करते हैं ठीक है एक आप उदारण देखिए यहाँ पर राम रूज वित्याले जाता है यहाँ कौन-कौन बात कर रहे हैं यहाँ मैं बोल रहे हूँ और आप सुन रहे हैं ठीक है तो मैं बोलने वाली आप सुनने वाले और ये व्यक्ति हो गया तीसरा राम रोच विद्याले जाता है राम एक संग्या वाला शब्द है नाम बता रहा है तो ये है संग्या वह एक अच्छा लड़का है कौन अच्छा लड़का है? राम तो राम के नाम के जगा जो शब्द वह आया ये क्या है? सर्वनाम उसका स्वभाव बहुत अच्छा है उसका, किसका? जाम का तो हम किसी तीसले के बारे में बता रहे हैं, बात कर रहे हैं, मैं बोल रही हूँ और आप सुन रहे हैं तो उसका क्या हुआ? उसका भी सर्वनाम शब्द हो गया मैं उसके साथ खेलता हूँ मैं उसके साथ खेलता हूँ और मैं लड़की हूँ तो मैं उसके साथ खेलती हूँ लिखेंगे तो मैं मेरे नाम के लिए सर्वनाम शब्द हो गया, नाम के जगह हो गया मैं कौन? टीचर, ठीक है? तो इसको भी गेरेंगे, ये भी सर्वनाम शब्द है उसके साथ किसके साथ राम के साथ तो राम ना लिखकर मैंने सर्वनाम शब्द का प्रयोग किया है तो ये भी हो गया सर्वनाम शब्द तो आप समझ के होंगे कि सर्वनाम शब्द का प्रयोग हम कब और कैसे करते हैं अब आप अपने पुस्तक खोलिए, प्रिस्ट संख्या 33, सर्वनाम, ठीक है, अब हम इसे पढ़ेंगे, पंकच ने अपने बारे में बताया, मैं पंकच हूँ, यह पंकच है, यह अपने बारे में बता रहा है, मैं पंकच हूँ, मेरा घर पास में ही है, मुझे मित्र बनाना अच्छा लगता है, ठीक है, मैं मेरा मुझे, बोलने वाला अपने नाम की जगह, मैं मेरा मुझे, हम, हमारा, हमें का प्रयोग करता है, आप पहले समझ चुके हैं, जो नाम की जगह, जो शब्दों का प्रयोग होता है, उसे क्या कहते हैं, सर्वनाम, मोहन ने पंकच से कहा तुम अच्छे बालक हो, तुम्हारा स्वभाव अच्छा है, तुमसे मिलकर अच्छा लगा मोहन है और पंकज, ये दो लोग बात कर रहे हैं, तो एक बोल रहा है और दूसरा सुन रहा है तो जब हम मोहन ने पंकज से बोला, मतलब पंकज के बारे में बता रहा है, तो पंकज के नाम के जगर तुम, तुम्हारा और तुम से कप्रयोग हुआ, तो ये तीनों शब्द क्या है, सर्वना, ठीक, यहां भी हम देखते हैं, पंकज ने मोहन से आगे बताया, मेरा छोटा भाई नीरज है, अब पंकज किसी तीसरे के बारे में बात कर रहा है, पंकज और मोहन बात कर रहा है, और पंकज मोहन के बारे में ना बूल के किसी और के बारे में मोहन को बता रहा है, मेरा छोटा भाई नीरज है, वह भी तुम से मिलना चाहता है, उसका मन भी यहां आने क कर रहा था, उससे मैंने घर पर ही रहने को कहा, वह उसका और उससे ये तीनों शब्द उसके छोटे भाई नीरच, नीरच के नाम के जगा प्रयोग में लाए गये हैं, और ये तीनों शब्द क्या है? सर्वनाम, ठीक है? और मेरा शब्द पंकज के नाम के स्थान पर आया है, तो मेरा भी सर्वनाम है आओ, कुछ सर्वनाम शब्दों का मचेदार प्रयोग देखो मैं बाजार गया, बाजार में कई दुकाने थे, मुझे दवा लेनी थे, मैं दवाई की दुकान पर पहुचा दुकानदार ने मुझे से पूछा, तुम्हें क्या लेना है? मैंने कहा, मुझे खासी की दवा चाहिए यहां आप देख रहे हैं, मैं बाजार गया ये बच्चा बता रहा है कि ये बाजार गया तो ये अपना नाम नहीं बताया, ये नाम की जगह क्या प्रयोग किया? मैं, मैं बाजार गया, बाजार में कई दुकाने थी, मुझे मुझे किसे? इसे, अपने नाम की जगह कौन सा शब्द? मुझे का प्रयोग किया, दवा लेनी थी मैं दवाई की दुकान पर पहुचा कौन पहुचा? ये दुकानदार ने मुझसे पूछा किस से पूछा? मुझसे इससे तुम्हें क्या लेना है? अब दुकानदार जब इससे बात कर रहा है तो दुकानदार बोलने वाला और ये सुनने वाला तो इसके लिए प्रयोग क्या हुआ है? तुम्हे. मैंने कहा मुझे खासी की दवा चाहिए. मुझे सर्वनाम है. उन्होंने मुझसे दवा की पर्ची मांगी. उन्होंने किसने? दुकानदार ने. मुझसे किससे? इससे. मेरे पास पर्ची नहीं थी. मेरे पास. वे बोले पर्ची के बिना हमारी दुकान से तुम दवा नहीं खरीच सकते. हमारी किसकी दुकानदार बोल रहा है? तो वो अपने लिए कौनसी शब्द यूज किया? कौनसा शब्द प्रयोग कर रहा है? हमारी. तुम जिससे बोल रहा तुम दवा नहीं खरीच सकते मेरा मुझ लटक गया मेरा किसका जो हमें ये सारी बाते बता रहा है तो आप देखें जो बोलता है वो अपने लिए मैं, मुझे, मेरा, मुझसे इन शब्दों का प्रयोग कर रहा है अभ्यासकार्य बोलने की बारे बोलने वाले को इंगलिश में speaker कहते हैं और सुनने वाला को listener सर्वनाम को pronoun लिखने के बारे इन वाक्यों में उचित शब्द चुनकर खाली स्थान भरो यहां से सही शब्द चुनकर यहां परना है परिक्षा नजदीक है मेरा परिक्षा मेरी परिक्षा या मेरे परिक्षा मेरी परिक्षा नस्दीक है नाम क्या है तो क्या होगा उत्तर तुम्हारा नाम क्या है तुम्हारी या तुम्हारे तुम्हारा आखे सुन्दर है उसका आखे सुन्दर है नहीं उसकी आखे सुन्दर है क्या होगा उतर? उसकी आखे सुन्दर है वह डैश मिलना चाहता है वह तुम मिलना चाहता है? नहीं वह तुम्हारा मिलना चाहता है? नहीं वह तुमसे मिलना चाहता है जूते चमक रहे हैं उनका जूते चमक रहे है? नहीं उनकी जूते चमक रहे हैं? नहीं, उनके जूते चमक रहे हैं. अब चित्र के आधार पर दो सहेलियों के बीच हुई बातचीत के शब्द खाली स्थान में भरो. यहाँ पर संकेत बॉक्स में कुछ शब्द लिखे हैं. सर्वनाम शब्द हैं. उन्हें भरना है. ठीक है? स्नेहा. स्नेहा कहती है, अरे राधिका कब आई? तुम कब आई? एक जब दूसरे से बात करता है, तो कौन से शब्द को यूज़ करता है? तुम. राधिका, मैं तो तीन दिनों से यहीं हूँ. क्या बोली? मैं. अपने बारे में राधिका बोल रही है. मैं तो तीन दिनों से यहीं हूँ. स्नेहा बोलती है तुमने फोन क्यों नहीं किया राधिका बोलती है कहां से करती तुम्हारा नंबर मेरे पास नहीं था तुम्हारा नंबर तुम्हारा शब्द स्नेहा तो आंटी से ले लेती न उनके पास मेरा नंबर था स्नेहा बोलती है फिराधिका बोलती है उन्होंने मुझे बताया नहीं स्नेहा पूछती तब बताती ना खेर चलो हम दोनों चाय पीने चलते हैं तो आप लोगोंने देखा हम लोगोंने कैसे सर्वनाम शब्दों की सहायता से ये बातची पूरी की तो आप समझ गया होगे कि सर्वनाम शब्द कितना महत्वपूर्ण है अब एक बार खुद से आप इस पार्ट को पढ़िएगा ठीक है थैंक यू